नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त के बी। तो आज की इस वीडियो में हम 25 अगस्त 2022 को रेलवे ग्रुप डी का दूसरे शिफ्ट का जो एग्ज़ाम हुआ है, इसमें पूछे गए जीके, जीएस और करंट अफेयर्स के प्रश्नों को हम लोग डिस्कस करेंगे। तो पूरा वीडियो बहुत ही ध्यान से देखिएगा। इस वीडियो की जो पीडीएफ फाइल है वह आपको टेलीग्राम चैनल KV GuruJi या इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक लिंक है, उसके ऊपर क्लिक करके आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं। और आने वाले किसी भी शिफ्ट में अगर आप लोग रेलवे ग्रुप डी का एग्ज़ाम देते हैं तो ये मेरा व्हाट्सअप नंबर है, आप इस नंबर के ऊपर अपने सारे प्रश्नों को मेरे साथ में शेयर कर सकते हैं। तो चलिए अब इस वीडियो की हम शुरुआत करते हैं। तो सबसे पहले हम लोग करेंगे करंट अफेयर्स के जो प्रश्न पूछे गए थे। देखिए, करंट अफेयर्स से एक बहुत ही सिंपल सा प्रश्न आया था कि भारतीय महिला दिवस या फिर जो राष्ट्रीय महिला दिवस है वो कब मनाया जाता है। तो राष्ट्रीय महिला दिवस की अगर हम लोग बात करते हैं तो हर साल 13 फरवरी को हमारे देश में सरोजनी नायडू के जन्मदिन के अवसर पर हम लोग भारतीय महिला दिवस मनाते हैं। अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस की अगर हम लोग बात करते हैं तो वो हर साल 8 मार्च को मनाया जाता है। और एक होता है विज्ञान में महिलाओं और बच्चियों का अंतर्राष्ट्रीय दिवस, ये हम लोग मनाते हैं 11 फरवरी को। तो ये सारे दिवस भी आपको ध्यान रखने हैं। फिर एक प्रश्न पूछा गया कि major Dhyanchand life time achievement पुरस्कार 2021 कुश्ती में किसे दिया गया था। तो ये जो पुरस्कार है वो किसी भी खिलाड़ी को उसके लाइफ टाइम अचीवमेंट के लिए दिया जाता है। और कुश्ती की अगर हम लोग बात करते हैं तो सज्जन सिंह को ये पुरस्कार मिला था। टोटल आपके 5 खिलाड़ी हैं जिनको ये पुरस्कार मिला था। केसी लेखा को बॉक्सिंग में, अभिजीत कुंते को चेस में, दविंदर सिंह गरचा को हॉकी में, विकास कुमार को कबड्डी में और सज्जन सिंह को रेसलिंग में ये पुरस्कार मिला था। अगला प्रश्न पूछा गया कि राष्ट्रीय अल्पसंख्यक दिवस यानी कि नेशनल माइनॉरिटीज डे हमारे देश में कब मनाया जाता है। तो ध्यान रखेंगे ये जो दिवस है वो हर साल हमारे यहाँ पर 18 दिसंबर को मनाया जाता है। संयुक्त राष्ट्र महासभा के द्वारा वैसे दुनिया भर के लिए 18 दिसंबर को इस दिवस को मनाए जाने की घोषणा की जा चुकी है। और आपको ये भी ध्यान रखना है कि उन्नीस सौ बानवे में हमारे यहाँ पर माइनॉरिटी एक्ट के जरिए नेशनल कमीशन फॉर माइनॉरिटीज़ का भी गठन किया जा चुका है, जिसके वर्तमान में अध्यक्ष हैं इकबाल सिंह लालपुरा। अगला प्रश्न पूछा गया कि जियो ने सिक्स जी टेक्नोलॉजी में शोध में तेजी लाने के लिए किसके साथ में समझौता किया है। तो ये थोड़ा सा टफ प्रश्न है। दरअसल ये जनवरी में समझौता हुआ था और ये एक विश्वविद्यालय के साथ में हुआ है जिसका नाम है यूनिवर्सिटी ऑफ ओलू। ईलू नहीं नाम है, ध्यान रखिएगा, इसका नाम है यूनिवर्सिटी ऑफ ओलू। तो ये आपके फिनलैंड का एक विश्वविद्यालय है जिसके साथ में जियो कंपनी ने समझौता किया है।
अगला प्रश्न पूछा गया कि वित्तीय साक्षरता सप्ताह 2022 का विषय क्या था? तो आरबीआई के द्वारा ये जो सप्ताह है हर साल फरवरी में मनाया जाता है, हालांकि पाँच दिनों के लिए ही होता है और इसका जो डेट है वो भी हर साल बदलता रहता है। तो आपसे विषय पूछा गया था, इस साल का विषय था गो डिजिटल गो सिक्योर। क्या था? गो डिजिटल गो सिक्योर। और आपको ध्यान रखना है कि इस साल 14 से 18 फरवरी को ये जो आपका सप्ताह है उसको आरबीआई के द्वारा मनाया गया। अगला प्रश्न पूछा गया कि अप्रैल 2022 में भारत का जो पहला प्योर ग्रीन हाइड्रोजन प्लांट है इसको कहां पर कमीशन किया गया है? तो ग्रीन हाइड्रोजन से इससे पहले भी कई प्रश्न आ चुके हैं, जैसे एमपी में भी कुछ स्टैब्लिश हुए हैं। तो अगर आपसे प्योर ग्रीन हाइड्रोजन प्लांट के बारे में पूछा जाए तो ध्यान रखिएगा जो इंडियन ऑयल लिमिटेड है उसके द्वारा असम के जोरहाट में भारत का पहला प्योर ग्रीन हाइड्रोजन प्लांट को कमीशन किया गया है। अब आते हैं स्टेटिक जीके पर। तो स्टेटिक जीके से एक प्रश्न पूछा गया कि स्थापित पवन ऊर्जा उत्पादन क्षमता में हमारे देश में कौन सा राज्य शीर्ष पर है? तो ध्यान रखिएगा सबसे ज़्यादा जो पवन ऊर्जा का उत्पादन है वो हमारे तमिलनाडु राज्य के द्वारा किया जाता है। दूसरे स्थान पर गुजरात है और तीसरे स्थान पर आपको महाराष्ट्र देखने को मिलेगा। अगर हम लोग दुनिया की बात करते हैं तो ध्यान रखिएगा दुनिया में सबसे ज़्यादा जो पवन ऊर्जा है उसका उत्पादन चाइना करता है और दूसरे स्थान पर इसमें आपको अमेरिका देखने को मिलेगा। अगला प्रश्न पूछा गया कि रोवर्स कप किस खेल से संबंधित एक टूर्नामेंट है? हालांकि ये टूर्नामेंट अब नहीं होता है, लेकिन आपको ध्यान रखना है कि रोवर्स कप फुटबॉल से संबंधित एक टूर्नामेंट था जिसकी शुरुआत हमारे देश में 1890 में हुई थी और ये जो आपका टूर्नामेंट है ये 2001 से हो चुका है बंद। फुटबॉल की बात हुई है तो कुछ अन्य फुटबॉल टूर्नामेंट के नाम ध्यान रखिएगा, जैसे कि संतोष ट्रॉफी जिसको इस साल केरल ने जीता है, फिर आपका डूरंड कप हो गया जिसको पिछले साल गोवा ने जीता था, सुब्रतो कप है, मर्डेका कप है, इंडियन सुपर लीग है जिसको इस साल हैदराबाद ने जीता है। तो ये सारे भी हमारे फुटबॉल के टूर्नामेंट हैं। इसके अलावा फीफा के कई सारे वर्ल्ड कप भी होते हैं, वो भी आपको ध्यान रखना है। कोनका कैफ गोल्ड कप हो गया, ये भी आपका फुटबॉल का टूर्नामेंट है। कोपा अमेरिका भी फुटबॉल का टूर्नामेंट है। तो ये सारे टूर्नामेंट भी आप लोग ध्यान रखेंगे। आपको ये भी ध्यान रखना है कि अट्ठारह सौ सत्तावन में विश्व का जो पहला फुटबॉल क्लब है जिसका नाम शेफील्ड फुटबॉल क्लब है, इसकी स्थापना इंग्लैंड में की गई थी और ये प्रश्न 2018 ग्रुप डी में पूछा जा चुका है।
अगला प्रश्न पूछा गया कि सबसे लंबी मूछों वाला मेला किस राज्य में लगता है? तो कुछ इसी प्रकार से ये त्यौहार था। दरअसल ये प्रश्न मुझे तीन लोगों ने तीन तरीके से बताया। एक लोगों ने बताया कि सबसे लंबी मूछों वाला डांस पूछा गया था, एक लोगों ने बताया कि सबसे लंबी मूछों वाला त्यौहार पूछा गया था, एक लोगों ने बताया कि मेला पूछा गया था। तो शायद कुछ इस प्रकार के जो कारनामे हैं वो राजस्थान के पुष्कर मेले में किए जाते हैं। एग्जैक्ट इसका क्या उत्तर होगा वो आप लोग नीचे कमेंट में बताइएगा। फिर एक प्रश्न पूछा गया था कि किसान की सबसे कम लागत किस में होती है। कुछ इस प्रकार से आपके सामने ऑप्शन दिए गए थे, उर्वरक को खरीदने में, बीज को खरीदने में, कीटनाशक के लिए या फिर पशु आहार का जो चारा होता है। तो मेरे हिसाब से सबसे कम लागत किसानों के लिए आपके पशु आहार चारे में होती है। बाकी इसका उत्तर भी मुझे कंफर्म नहीं है। अगर ये ऑप्शन रहे होंगे तो उस हिसाब से डी उत्तर यहाँ पर होना चाहिए। अगला प्रश्न पूछा गया कि सरदार सरोवर डैम जो है वो आपको कौन से नदी पर देखने को मिलेगा। बहुत ही सिंपल सा प्रश्न है। सरदार सरोवर डैम की अगर हम लोग बात करते हैं तो ये आपको नर्मदा नदी के ऊपर देखने को मिलेगा और ये बना हुआ है गुजरात राज्य में। तो ध्यान जरूर रखिएगा कि गुजरात राज्य में जो हमारी नर्मदा नदी है वहाँ पर आपको सरदार सरोवर डैम देखने को मिलेगा। अगला प्रश्न पूछा गया कि भारतीय संविधान का जो अनुच्छेद दो सौ तिरालीस बी है ये किससे संबंधित है। तो आर्टिकल दो सौ तिरालीस बी की अगर हम लोग बात करते हैं तो ये संबंधित है ग्राम पंचायतों के गठन से। लेकिन प्रश्न कुछ अलग तरीके से पूछा गया था। देखिए, प्रश्न शायद ये पूछा गया था कि भारतीय संविधान का जो अनुच्छेद दो सौ तिरालीस बी है इसके अनुसार किसी राज्य की जनसंख्या किससे अधिक होनी चाहिए तभी वहां पर ग्राम पंचायतों का गठन हो सकता है। तो ध्यान रखिएगा, अगर किसी राज्य में जनसंख्या 20 लाख से कम होती है तो वहां पर ग्राम पंचायतों का गठन नहीं होता है, ये आपको ध्यान रखना है। बाकी जो आपका आर्टिकल दो सौ तिरालीस है इसमें परिभाषा है। दो सौ तिरालीस ए में ग्राम सभाओं की बात की गई है, दो सौ तिरालीस बी में ग्राम पंचायतों के गठन की बात की गई है, दो सौ तिरालीस सी में ग्राम पंचायतों के संरचना की बात की गई है, दो सौ तिरालीस डी पंचायतों में आरक्षण का प्रावधान है, दो सौ तिरालीस ई आपसे ऑलरेडी पूछा जा चुका है जिसमें पंचायतों का कार्यकाल दिया गया है। फिर दो सौ तिरालीस एफ पंचायत सदस्यों की योग्यताएं हैं, दो सौ तिरालीस जी में पंचायत की शक्तियां और दायित्व हैं, दो सौ तिरालीस एच में पंचायतों के करारोपण की स्थिति है। तो ये सारे पॉइंट भी आप लोग थोड़ा सा ध्यान रखेंगे अगर रख सकते हैं तो। अगला प्रश्न पूछा गया कि दक्षिण भारत में जो अद्वैतवाद दर्शन है या फिर जो हमारे अद्वैतवाद का सिद्धांत है इसके संस्थापक कौन हैं। तो आपको पता होना चाहिए आदि गुरु शंकराचार्य जी ये हमारे अद्वैतवाद दर्शन के संस्थापक हैं और इसे हम लोग शांकरा द्वैत के नाम से भी जानते हैं। इस दर्शन के अनुसार ये माना जाता है कि संसार में ब्रह्म ही सत्य है, जगत मिथ्या है और जीव और ब्रह्म एक दूसरे से बिल्कुल भी अलग नहीं है।
फिर एक प्रश्न आपको दिया गया था जहां पर कीटनाशक दवा के संबंध में आपको कोई सही कथन चुनना था। तो कीटनाशक दवा के ऊपर आपके स्टेटमेंट दिए गए थे और संभवतः अगर आप लोग उसे पढ़ते तो आसानी के साथ में उसका उत्तर भी कर सकते थे। फिलहाल प्रश्न क्या था ये मुझे केवल इतना पता है कि कीटनाशक दवाओं के संबंध में कुछ स्टेटमेंट आपके लिए दिए गए थे। अब आते हैं बायोलॉजी पर। तो बायोलॉजी से एक प्रश्न पूछा गया था कि अमीबा किस प्रकार भोजन ग्रहण करता है। तो अमीबा का जो भोजन ग्रहण करने का तरीका है इसे हम लोग एंडोसाइटोसिस प्रक्रिया के नाम से जानते हैं। आपको पता होना चाहिए कि अमीबा हमारा एक कोशिकीय जीव होता है, तो इसमें जो कोशिका झिल्ली होती है उसी का यूज अमीबा के द्वारा भोजन ग्रहण करने में किया जाता है। तो एग्जैक्ट आपका ऑप्शन क्या था उसी के अनुसार आप लोग इसका उत्तर करेंगे। फिलहाल के लिए आपको ये भी ध्यान रखना है कि एंडोसाइटोसिस प्रोसेस के जरिए अमीबा भोजन का ग्रहण करता है। फिर एक आपको स्ट्रक्चर दिया गया था, वो शायद डीएनए या आरएनए किसी एक का फिगर था, मुझे एग्जैक्ट नहीं पता चल पाया है, बस केवल यही पता चला कि एक को स्ट्रक्चर दिया गया था और आपको बताना था डीएनए आरएनए से संबंधित कुछ आपके ऑप्शन थे, तो एग्जैक्ट प्रश्न वो भी मुझे नहीं पता चला है। अब आते हैं केमिस्ट्री पर। तो केमिस्ट्री से एक प्रश्न आया था कि जो हमारी मॉडर्न पीरियोडिक टेबल है इसमें आपको कितने ग्रुप और पीरियड देखने को मिलेंगे। तो अगर हम लोग ग्रुप की बात करते हैं तो इनकी संख्या 18 है और अगर हम लोग पीरियड की बात करते हैं तो इनकी संख्या 7 है। आप सभी को पता होगा कि आधुनिक आवर्त सारणी के जो निर्माता हैं उनका नाम हेनरी मोजले है। 1913 में इनके द्वारा इस आवर्त सारणी का निर्माण किया गया था। आपको ध्यान रखना है कि 2018 में जब ग्रुप डी हुआ था तो वहाँ पर आपसे ये भी पूछा गया था कि मेंडलीफ की जो आवर्त सारणी है उसमें आपको कितने ग्रुप और पीरियड देखने को मिलेंगे, तो उनके वाले में 8 ग्रुप थे और यहाँ पर आपको 6 पीरियड देखने को मिलेंगे। फिर एक प्रश्न पूछा गया था कि डोबेराइनर के त्रिक नियम के संबंध में कौन सा कथन सही है। तो देखिए उसमें एक स्टेटमेंट ये दिया गया था कि डोबेराइनर ने अपने त्रिक के नियम में ये बताया है कि अगर आपके पास में कोई तीन तत्व ऐसे हैं जिसमें से पहले और तीसरे तत्व का अगर हम लोग परमाणु भारों का औसत करते हैं तो इसका जो द्रव्यमान होगा वो बीच वाले के द्रव्यमान के बराबर होगा। तो यही आपके डोबेराइनर का त्रिक नियम है और ये स्टेटमेंट आपका हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। आपको ये भी ध्यान रखना है कि डोबेराइनर महोदय के द्वारा ये जो त्रिक का नियम दिया गया था ये भी हमारे परमाणु द्रव्यमान के ऊपर ही बेस्ड था। अगला प्रश्न पूछा गया कि जो आपकी होमोलॉगस सीरीज होती है जिसे आप लोग समजातीय श्रेणी कहते हैं, इसमें हाइड्रोजन की परमाणु संख्या में कितना अंतर होता है। तो मैंने आपको बताया था तीन सीरीज के बारे में, एल्केन, एल्कीन और एल्काइन। और उस समय मैंने आपको बताया था कि जो आपका अगला मेंबर होता है वो हमारे सी एच टू से अलग होता है, यानी कि अगर आप लोग मीथेन में सी एच टू जोड़ देते हैं तो ये आपका एथेन हो जाएगा, यानी कि सी टू एच सिक्स। इसी प्रकार से फिर आप लोग सी एच टू जोड़ेंगे तो ये three C three H eight हो जाएगा, फिर आप लोग जोड़ेंगे तो यही सेम आपके सारे सीरीज में लागू होता है, चाहे वह एल्कीन हो, चाहे एल्काइन हो या फिर आपका एल्केन हो। और यहाँ पर यही पूछा गया था कि ये जो हमारा होता है इसमें हाइड्रोजन के कितने परमाणु होंगे, मतलब हाइड्रोजन के कितने परमाणु होंगे, तो यहाँ पर हाइड्रोजन को आपके दो परमाणु देखने को मिलेंगे। फिर एक प्रश्न पूछा गया कि कार्बन के किस एलोट्रॉप का यूज स्नेहक के रूप में किया जाता है, तो स्नेहक के रूप में यूज किया जाता है ग्रेफाइट का। किसका? ग्रेफाइट का यूज किया जाता है। आपको ये ध्यान रखना है कि कार्बन के मुख्य रूप से तीन अपरूप होते हैं, एक हमारा हो गया हीरा, दूसरा होता है ग्रेफाइट और तीसरे का नाम है बंक मिस्टर फ्लोरीन। तो ये आपके कार्बन के तीन अपरूप होते हैं। केमिस्ट्री से एक प्रश्न और आया था कि कौन सा विस्थापन अभिक्रिया के लिए सही है। देखिए यहाँ पर आपको चुन्नू मुन्नू चिंटू पिंटू जैसे चार नाम दिए गए थे और कहा गया था कि इनके पास में सी यू एस ओ फोर का विलयन है, तो चिंटू आते हैं एम जी डालते हैं, मिंटू आते हैं ए यू डालते हैं, चिन्नू आते हैं ए जी डालते हैं। तो आपको ये बताना था कि कौन से वाले में विस्थापन अपक्रिया होगी। याद करिए रिएक्टिविटी सीरीज को, मैंने आपको बताया था कि सीरीज में अगर कोई एलिमेंट है तो उसके ऊपर के जितने भी एलिमेंट होंगे वह सारे किसी भी कंपाउंड में से इसको रिप्लेस कर देंगे, लेकिन ये जो एलिमेंट है इसके नीचे जो एलिमेंट होंगे वो इसको रिप्लेस नहीं कर पाएंगे। तो आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर सोना और चांदी था, तो सोना और चांदी तो आपके सबसे नीचे आते हैं, तो ये बिल्कुल रिप्लेस नहीं करेंगे। Mg आपको Cu से ऊपर देखने को मिलेगा, तो Mg यहाँ पर कर देगा रिप्लेस। I hope आप लोग इसे समझ पाए होंगे। रिएक्टिविटी टेबल आप लोग रट लीजिएगा। फिर एक प्रश्न पूछा गया कि किसी विलयन को गर्म करने पर जो उसका पीएच मान है उसमें क्या परिवर्तन होगा। तो आपको ये पता होना चाहिए कि जब भी हम लोग किसी भी सॉल्यूशन को गर्म करेंगे तो उसकी जो पीएच वैल्यू है वो आपकी कम होती है। क्या होती है? उसकी जो पीएच वैल्यू है वो आपकी कम होती है। ये आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। जैसे कि एग्जाम्पल के लिए हम लोग बात करते हैं जीरो डिग्री सेल्सियस के ऊपर जो हमारा शुद्ध जल है उसका पीएच 7.47 होता है, लेकिन जैसे जैसे आप लोग इसको गर्म करते जाते हैं 100 डिग्री सेल्सियस पर उसी का जो पीएच है वो आपका 6.14 हो जाएगा। तो ये आपको ध्यान रखना है कि तापमान बढ़ने से जो पीएच वैल्यू है वो आपका कम होता है।
एक प्रश्न और पूछा गया था, बेकिंग सोडा से संबंधित दो आपको स्टेटमेंट दिए गए थे। एक स्टेटमेंट था कि बेकिंग सोडा का फार्मूला N A H C O three होता है, तो अगर यही दिया गया होगा तो पहला स्टेटमेंट करेक्ट होगा। दूसरे में कहा गया था कि इसका उपयोग सजावट और खिलौनों के लिए होता है, तो ऐसा बिल्कुल नहीं है। जो बेकिंग सोडा है इसे हम लोग खाने वाला सोडा कहते हैं। तो बेकरी उद्योग, केक, ब्रेड या फिर आपके अन्य इस प्रकार के जो बेकरी के सामान हैं उनको बनाने में इसका यूज किया जाता है। इसके अलावा जो हमारे अग्निशामक यंत्र होते हैं उसमें सी ओ टू के उत्पादन में भी बेकिंग सोडा का यूज किया जाता है। तो जो आपके ऑप्शन थे उसी के अनुसार इस प्रश्न को आप लोग करेंगे। फिर एक प्रश्न था कि सार्वत्रिक गुरुत्वाकर्षण नियतांक का मान क्या है। अब ये प्रश्न मैं हंड्रेड परसेंट श्योर नहीं हूँ, हालांकि एक बच्चे के द्वारा बताया गया था कि कैपिटल जी का मान आपसे पूछा गया था। ध्यान रखिएगा जो यूनिवर्सल ग्रेविटेशनल कांस्टेंट है इसका मान होता है six point six seven multiplied by ten to power minus eleven newton metre square पर किलोग्राम स्क्वायर। तो वैसे पिछली बार ग्रुप डी में ये पूछा गया था, ध्यान रखिएगा। बाकी ये जो ग्रेविटेशनल फोर्स है इसका फार्मूला भी कई बार पूछा जाता है। तो ग्रेविटेशनल फोर्स बराबर होता है capital G capital M small M divided by R square, जहां पर जी हमारा नियतांक है, कैपिटल एम बड़े पिंड का द्रव्यमान है, या आप पृथ्वी का मान सकते हैं, एम छोटे पिंड का द्रव्यमान है और आर इन दोनों द्रव्यमान के बीच की दूरी है। एक प्रश्न और आया था कि प्रतिरोधकता की इकाई क्या होती है। तो ध्यान रखिएगा प्रतिरोध आपसे नहीं पूछा गया था, प्रतिरोधकता की बात हुई थी और इसकी इकाई होती है ओम मीटर। आपने ये फार्मूला पढ़ा होगा R equal to rho L upon A. तो यहाँ पर जो रो है यही हमारा रजिस्टिविटी होती है और ये आपको ध्यान रखना है कि यहाँ से ये मीटर, यहाँ से ये मीटर स्क्वायर, तो ये कैंसिल हो जाएगा, रो इक्वल टू हो जाएगा यहाँ पर ओम मीटर। तो ओम मीटर इसकी यूनिट होती है। आपको ये भी ध्यान रखना है कि अगर किसी भी हमारे चालक की प्रतिरोधकता कम होती है तो उसमें आपकी जो बहने वाली विद्युत धारा है उसका मान हो जाएगा ज़्यादा। तो इस प्रकार से जो भी प्रश्न मुझे प्राप्त हुए थे दूसरी शिफ्ट के लिए, उन सारे प्रश्नों को मैंने यहाँ पर डिस्कस कर लिया है। इसके अलावा भी अगर आपको कुछ प्रश्न याद हैं तो आप लोग मुझे नीचे कमेंट में बता सकते हैं। वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो इसे अपने दोस्तों के साथ में शेयर जरूर करिएगा। Thanks for watching. जय हिंद, जय भारत।